स्टोरी बस तितार आपका हालियों का आरे चनल की वीडियो को मिस्किये बिना देखने के लिए उसे सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकोन दबाना ना भुलिए एक जैपुर नाम का गाव था इस गाव में शेखर नाम का आदमी उसकी बीवी और उसके बेटे के साथ रहता था शेखर पाठचाला में बच्चों को पढ़ाया भी करता था उसने अपने बेटे को पढ़ाई करने के लिए शहर भेज दिया था उसका बेटा हर महिने में एक बार आकर अपने माबाप से मिलता और शहर वापस चला जाता था और ऐसे ही कुछ साल बीच जाते है अब शेखर बुड़ा हो चुका था और उसकी पत्नी भी गुजर गई थी इसलिए शेखर गाउ में अकेला ही रहता था और इधर शेखर का बेटा रोहन भी बड़ा हो चुका था अब उसकी शादी भी हो चुकी थी वो अपनी पत्नी और अपने बेटे के साथ शहर में ही रहता था उम्र होने की वज़े से शेखर अब ठीक से चल भी नहीं पाता था इसी वज़े से वो कभी-कभी लड़ खडाते गीर भी जाता था शेखर का एक दोस भी था हर दिन वो शेखर से मिलने बगीचे में जरूर आता था तब वे दोनों डेसारी बाते करते थे इसे ही एक दिन जब शेखर बगीचे में नहीं आता तब उसका दोस शेखर को मिलने उसके घर चला जाता है शेखर आज तुम बगीचे में मिलनी नहीं आए तुम्हारी तब्यट तो ठीक है क्या बताओ तुम्हें उमर होनी की वज़े से अब मुझे ठीक से चलना भी नहीं आता और मेरे हाथ भी काफने लगे है तुमने इसके बारे में अपने बेटे और बहु से बात की है क्या हाँ दोस्त मैंने अपने बेटे से इसके बारे में बात की है मेरा बेटा मुझे शहर उनके पास रहने के लिए बुला रहा है सही तो है इतने साल तुम काउ में रहे अब शहर जाकर कुछ पल अपने बेटे बहु और पोते के साथ भी ताना तुम सही कह रहे हो दोस्त मैं कल ही शहर जाने के लिए निकलता हूँ अगली ही दिन शेकर शहर चला जाता है और अपने बहु बेटे के घर पहुच जाता है पिता जी खो अपने घर देखके उसका बेटा, बहु और पोता बहुच होते है ये सुनकर सभी बहुच हो जाते है आप दादा जी हमारे साथ रहेंगे ना अब बहुत मज़ा आएगा आप बेटा, अपसे तुमारे दादा जी यही रहेंगे और हम सब को काफी मसा आएगा शेकर शहर में नया था, तो उसका परिवार उसे बाहर गुमाने ले जाता था जैसे कि वो कभी अपने बहु के साथ कपड़ी खरीदने मौल चला जाता अपने बेटे के साथ खाना खाने रेस्टरॉन चला जाता तो कभी कभी अपने पोते के साथ खेलने वो पार्क चला जाता था ऐसे ही कुछ दिन चले जाते हैं बहु, अरे बहु, इधर तो आना जी ससुर जी, आपको कुछ चाहिए हाँ बहु, मेरे लिए एक कप चाई बना के ला सकती हो आँ, लाती हू शेकर की बहु उसको चाई बना के दे देती है बहु, अरे बहु, तुमने आज का न्यूस पेपर कही पे देखा है क्या जरा मुझे ढून के दे दोगी शेकर की बहु उसको न्यूस पेपर ढून के दे देती है एसे ही हर रोज शेकर बहु से कुछ ना कुछ मांगता रहता था और इसकी वज़स से बहु बहु बहुत गुसा हो जाती थी जब सब खाना खाने बेटते थे तब हाथ कापने की वज़स से शेकर से खाना नीचे गिर जाता था और बहु को बाद में वो साफ करना पड़ता था शेकर से परेशान होकर उसकी बहु अपने पती से जाके कहती है तुम्हारे पिताजी मुझे दिन भर कुछ ना कुछ काम बताते रहते हैं और इसके वज़े से मैं बहुत ठक जाती हूँ अब मैं ये रोज-रोज की परेशाने सेहन नहीं करूँगी ये सुनकर रोहन भी बहुत गुसा हो जाता है और अगले ही दिन बहु अरे बहु इधर तो आना अब क्या चाहिए आपको? मेरा चाई पिने का मन कर रहा है क्या तुम बना सकती हो? सुर जी, आप दिन में चार बार चाई पिते हो और इसी वज़े से गर में दूदी नहीं बच रहा है आज से मैं आपको सिर्फ एक ही बार चाई बना के दूँगी ठीक है बेटा, मुझे चाई नहीं चाहिए तुमने टीवी का रिमोट देखा आप दिन बर टीवी रेखते रहते है इसी वज़े से चिंटु की पढ़ाई भी नहीं हो पाती और इसलिए मैंने ही रिमोट को छुपा के रखा है अब शेकर समझ जाता है बहु को उसका यहा रहना उसे पसंद नहीं है वो अपने बेटे रोहन की आने की राह देखता है रोहन ओफिस से आजाने के बाद बेटा मुझे लगता है बहु को मेरा यहा रहना पसंद नहीं आरा पिछले कई दिनों से वो मुझे से डंग से बात भी नहीं कर रही पिताजी कैसे वो आपसे डंग से बात करेगी आप दीन बरों से कुछ ना कुछ काम बताते रहते हो इसके वज़े से वो ठक जाती है इसलिए पिताजी मैंने तय किया है मैं आपको व्रिद्धाश्रम में भेज़ दूँगा वहाँ आपकी अच्छे से देखबाल हो जाएगी और हम आपसे मिलने हफ़ते में एक बार आते रहेंगे बेटा मुझे व्रिद्धाश्रम भेजने के तुम्ही जरुरत नहीं है मैं वापस अपने गाव चला जाओंगा मुझे लगता था कुछ पल तुम लोग उनके साथ बिता दू इसी वज़े से मैं तुमारे यहा आया था अगले ही दिन शेकर वापस अपने गाव लोटता है और इधर पापा क्या मैं आपसे एक बात पूछ सकता हूँ आँ बोलो बेटा पापा रिद्धाश्रम भेजने के लिए क्या करना पड़ता है चेंटू तुम ये क्यों पूछ रहे हो तुम्हें ये जानकर क्या करना है मुझे अपने नोटबुक में लिखके रखना है पर क्यों बेटा क्यों कि मा बड़ी हो जाने के बात मुझे भी आपको वहाँ बेजना होगा ना जैसे आप दादाजी को बेज रहे थे अपने बेटे की ये बात सुनकर रोहन को अपनी गलती समझाती है और वो अपने गाव जाकर पिता जी से माफी मांगता है और उन्हें वापस शहर लेके आता है बच्छों जब हम चोटे थे तो हमारे माता पितानी हमें अकेला नहीं छोड़ा था इसलिए उनके बुड़ापे में भी हमें उन्हें अकेला नहीं छोड़ना चाहिए